जैसे हो भाई इस वक्त मैं हूँ आज की मंडी में और यह मंडी है मंडी हाई और जो मंडी का दिन है जो लगने वाला हो आए सोमवार हर पीर को मंडी लगती है मंडी की मैं आपको थोड़ी सी दिखा देता हूं दूर दूर तक आप जहां तक भी नजर तड़ाओगे भैस कड़े और कुर्बानी का माल जातेतर आज की मंडी के लगने वाली है हर सउमवार याई लगते हैं इस बार इद अगले पीर की पढ़ तो हमने परदान जीसे मालूम किया कि बजार को अगले जो सोमवार को पीर पढ़ रहा उससे पहले बजार लगेगा यह नहीं तो उसके बारे में आपका बजार कौन से दिन लगेगा असलाम अलेकुम सबसे पहले तो आपके आपसे तारुफ कराता हूं जो मंडी के मालिक हैं और माशालला जितनी जिम्मेदारी है इस मंडी की सब इनके कंदोबर है हर तरह का किसी तरह का फ्रोड ना हो किसी तरह की कोई वहिमानी ना हो तो इसके बारे माजी जिसे मालूम करते हैं कि अगला वजार कौन से दिन लगना है क्योंकि अगला वजार इद वाली दिन का पढ़ रहा है मगर आज जिसे हमने मालूमात करी तो अगले बजार पीर वाला दिन पढ़़ा है और वी रिए हुँ तो उसमें यह ऐलान कके लिए जा रहा है यह बार रा है सब्सक्राइब में लगेगा तो जैसे कोई वेपारी को कोई दिक्कत कोई परेशान नहीं और ठेहरने का इंतिजाम हाजी जी के यहां मदल से के अंदर होता है जिसमें हजारों की तादाद में पशूप हर बार की तरह रुपते हैं चलूंगा मैं इंशाल्ला वहां के वीडियो कवर करूगा दिखाऊंगा किस किस तरीके दर माप जो वेपारी माल खरीद करके अपना उस बजार के अंदर रखते हैं एक बार हाजी जी अगर कोई कॉटेक्ट करें अपना मॉबाइल नमबर हो बता दो किसी से मेरे नमबर है चोरानवे बारा चालिस उनसट चूटिस यह हमारे हाजी जी का नमबर है जिस भाई को संपर करनो किसी तरह की भी कोई फ्रोट बना यहीं इसी बाजार के अंदर आज के दिन आज के दिन हर बाजार के अंदर हाजी जी की जिम्मेदारी होती है किसी तरह बार बार एलान होता है माईक में बार बार यही होता है कि कोई भी फ्रोट न कर चाहता हो कोई परेशानी हो आजी जी से आके मालूम कर सकते हो तो बहुत बहुत शुक्रिया दन्यवाद आजी जी लाम अलीकुम